Hello friends, Rubina Mansoori channels में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं सिंपल और इजी आलू मटर की सब्ज़ी। तो हम बताते हैं आपको ये किस तरह से बनाएँगे। ये हमने ले लिए आधा किलो मटर, फ्रेश मटर है 500 ग्राम, और दो बड़े साइज़ के हमने इसमें आलू ले लिए हैं। और इसका मसाले के लिए हमने लिया है जिंजर और गार्लिक, और इधर ऑनियन ली है और दो बड़े टमाटर लिए हैं। इन सबको हम एक जगह मिक्स करके पीस लेंगे मिक्सर में। तो फ्रेंड्स, आलू मटर की सब्ज़ी सब सब्ज़ी में सबसे ज़्यादा बेटर लगती है। ये खाई भी जाती है, सबको पसंद भी आती है। अभी हम इसको जार में डाल लेंगे और इन सबको एक जगह पीस लेंगे। तो हमारी ये सब, अभी हमने एक पैन ले लिया है, इसमें ऑयल डालेंगे टू टेबल स्पून। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है, इसमें हम डाल देंगे क्यूमिन सीड, वन टीस्पून ज़ीरा डाल देंगे। जब ज़ीरा हमारा चटकने लगेगा तो हम इसमें पिसा हुआ मसाला डाल देंगे, जो हमने ऑनियन, टमाटर और अदरक लहसुन पीसा है। इसको अब हम अच्छे से भूनेंगे। तो हमने यहाँ अदरक लहसुन और ऑनियन टमाटर डाल दिया है, इसको हम अच्छे से भूनेंगे। जब ये हमारा दो मिनट तक पक जाएगा, उसके बाद हम इसमें डालेंगे सॉल्ट, नमक। आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हो। यहाँ हमने डाला है हल्दी पाउडर वन टेबल स्पून, और इधर डाला है हमने red chilli one teaspoon red chilli powder डाल दिया है। अभी हम डालेंगे इसमें टू टीस्पून कोरिएंडर पाउडर, धनिया पाउडर भी हमने यहाँ डाल दिया है। और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे मसाले में। हमें दो से तीन मिनट तक मसाले को अच्छी तरह से भून लेना है, जब तक कि मसाला ऑयल ना छोड़ दे तब तक हमें इसको अच्छे से भूनना है। यहाँ हमने डाला हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर, इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो हमारा मसाला भुनने आ गया है। अब हम इसमें डाल देंगे मटर जो हमने अलग ले रखी थी।
मटर डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको मसाले में एक से दो मिनट तक भूनेंगे। अब इसमें हम डाल देंगे जो आलू हमने कट करके रखे थे। आलू डालकर भी हमें एक से दो मिनट तक अच्छे से भून लेना है मसाले को। इसके बाद आपको जितना पानी इसमें डालना है उतना डाल सकते हैं। यहाँ मैंने एक गिलास पानी डाल दिया है, क्योंकि अभी हमें इसको पाँच से दस मिनट पकाना भी है।
पुलिस वाले आए, उन्होंने कार में बैठा हुआ आदमी को देखा और अचंभित हुए। वो आदमी पुलिस को देखते ही घबराकर भागने की कोशिश कर रहा था।
अब हम इसको ढक देंगे और दस मिनट तक पकने देंगे।
कल तुम खुद ही देख लेना कि कैसी वो सादी सी लकड़ियाँ जादू की छड़ियाँ बन जाती है।
हमारी सब्ज़ी तैयार हो चुकी है। अब हम इसमें डाल देंगे हरा धनिया जो हमने कट करके रखा था।